Hello guys, welcome back to Deepika mom corner. अगर आपके पास एक छोटा सा प्यारा सा बच्चा है जो कि जस्ट अभी दुनिया में आया है या फिर छः महीने से एक साल का बच्चा है, तो एक प्रॉब्लम ज़रूर आपने फेस की होगी, वो है नींद की प्रॉब्लम कि बच्चा सोता नहीं है। तो बच्चे को रात में जल्दी Sulane के लिए अपनाएँ यह इजी एंड सिंपल तरीके, जो कि मेरे एक्सपीरियंस से मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मेरा फाइव इयर्स का Baby है और मुझे कभी भी Bache ko Sulane में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप बच्चों को जल्दी से जल्दी कैसे सुला सकते हैं। जो Newborn Baby है उसको डे नाइट की ज़रा भी ज्ञान नहीं होता है, दिन क्या होता है रात क्या होता है। तो इसीलिए आपको एक रूटीन सेट करना पड़ता है और उस रूटीन के अकॉर्डिंग बच्चा सो पाता है। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि बच्चे कितना सोते हैं, कितना टाइम है जो बच्चों का सोने का है। तो जो नवजात बच्चा है वो 20 से 22 घंटे तक सोता है और छः महीने का बच्चा है वो 15 से 18 घंटे और छः से 9 महीने का बच्चा 15 से 17 और एक साल का बच्चा एक दिन में दो बार नींद लेता है और तीन साल तक के बच्चे 9 से 10 घंटे। Now let's see the sleeping tips for babies. सबसे पहला जो है फिज़िकल एक्टिविटी कराए। फिज़िकल एक्टिविटी बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आप कहेंगे Newborn Baby के लिए क्या है फिज़िकल एक्टिविटी, तो उसके साथ जस्ट खेलना, उससे बातें करना और सबसे पहला है मालिश करना। मालिश करने से भी उसकी फ़िज़िकल एक्टिविटी होती है, जिससे कि वो थक जाता है और जब बच्चा थक जाएगा तो वो आसानी से खुद ब खुद दो से तीन घंटे में आराम से सो जाएगा। तो एज अ मदर आपका ये काम है बच्चे के साथ ज़्यादा से ज़्यादा खेलिए। और जो सेकंड मैं आपके साथ शेयर करूँगी वो है मालिश। मालिश कोई भी बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है और दो टाइम मालिश करना चाहिए, एक टाइम सुबह नहाने के एक घंटा पहले और एक रात को सोने से पहले। यदि आप रात को सोने से पहले मालिश करते हैं तो बच्चा आसानी से सोएगा। दूसरा ऑप्शन है फिक्स्ड बेड टाइम। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, बच्चे को दिन और रात की परख नहीं होती है, तो जैसे ही टाइम है एक फिक्स्ड टाइम बनाइए कि इतने टाइम में आपको बच्चों को सुलाना है। खासकर रात का टाइम आप डिसाइड कर लीजिए कि नौ से दस बजे तक मुझे अपने बच्चों को सुलाना ही है और उसके बाद उसे ये कंफर्म हो जाएगा कि इतना टाइम सोने का है। थर्ड है स्टोरी या लोरी सुनाए। ये हमारा पुराना पद्धति है, जितनी भी माएँ हैं नानी हैं, ये आज भी वर्क करता है। आ, मैं तो अपने बच्चों को लोरी सुनाकर ही सुलाती थी और बच्चा जैसी वो लोरी सुनता था आसानी से सो जाता था। तो इससे आपके और माँ के बीच एक अच्छा बॉन्ड भी बनता है। फोर्थ है साइलेंस इन बेडरूम। जी, बेडरूम बिल्कुल साइलेंस होना चाहिए, उसमें कुछ भी आवाज़ें नहीं आनी चाहिए, जिससे कि बच्चे को एटमॉस्फेयर मिलेगा, एक शांति मिलेगी और आसानी से सोने की कोशिश करेगा। यदि वहाँ पे तीन चार लोग आपस में बात कर रहे हैं या फिर कोई मोबाइल देख रहा है या फिर कोई टीवी देख रहा है तो इससे बच्चे को डिस्टर्ब होता है। आप ये ना सोचें कि बच्चे को क्या मालूम, ऐसा नहीं होता है। फिफ्थ है, जल्दी खाना खिलाएं। अगर बच्चा ब्रेस्ट फीड करता है तो उसे ब्रेस्ट फीड कराएं जस्ट सोने के पहले। यदि वो खाना खाता है, सेमी सॉलिड स्टार्ट किया सिक्स मंथ के बाद, तो बच्चे को नौ बजे तक या फिर आठ बजे तक आप खाना खिला दें। सोने के दो घंटा पहले बच्चों को खाना खिलाने से बच्चे अच्छे से सोते हैं, उनका पेट भी भरा रहता है और वो रात को बार-बार उठेंगे भी नहीं। तो ये एक बहुत अच्छा टिप है कि बच्चे के खाने का ध्यान रखें और सोने के दो घंटा पहले बच्चों को ज़रूर से खिला दीजिए। दो घंटा या एक घंटा पहले भी आप खिला सकते हैं। फिक्स्ड टाइम सेट कीजिए जिससे कि बच्चे को एक साइन मिलेगा। रोज़ रोज़ जब आप एक ही काम एक ही समय पे करेंगे तो बच्चा डिसिप्लिन भी बनेगा और उसे समझ में आएगा कि खाने का टाइम क्या है और सोने का टाइम क्या है। सिक्स्थ है, लाइट्स और टीवी बंद कर दे। ये मैंने पहले ही आपको बताया, टीवी तो बंद करना ही है, बिल्कुल भी शोर वोर नहीं होना चाहिए रूम में। और दूसरा है, लाइट्स बंद कर दीजिए। तीन से चार महीने के बच्चे को दिन रात के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता। आफ्टर थ्री मंथ्स बच्चे को थोड़ा थोड़ा समझ में आता है, तो इसीलिए लाइट्स अगर बंद करेंगे तो उसको समझ में आएगा ये स्लीपिंग टाइम है। अगर लाइट चालू रहेगी तो बच्चा खेलते रहेगा। ये मैंने अपने बच्चे के साथ आजमाया था। जैसे भी जैसे ही मैं लाइट्स ऑफ करती थी और 10 से 15 मिनट में मेरा बच्चा सो जाता था, और जब तक लाइट्स ऑन रहती थी तो बच्चा जगता था। हाँ, और एक बात का ज़रूर से ध्यान रखिएगा कि लैंप ज़रूर से डालिए, क्योंकि छोटा बच्चा है, रात को अगर उठता है तो लाइट होनी चाहिए। साथ में जानेंगे कुछ ज़रूरी बातें, जैसे कि बच्चे का पेट भरा होना चाहिए, ब्रेस्ट फीडिंग ज़रूर कराएं सोने से पहले, सोने से पहले टॉयलेट उसे ज़रूर से कराएं, रूम टेम्परेचर का ध्यान रखें। सबसे पहला पॉइंट है बच्चे का पेट भरा होना चाहिए। अगर वो खाना खाता है तो उसे सेमी सॉलिड ज़रूर से दे, ब्रेस्ट फीडिंग कराए। ज़्यादातर 80% बच्चे ब्रेस्ट फीडिंग के बाद सो जाते हैं, तो इसलिए आपको अगर उसे सुलाना है तो ब्रेस्ट फीडिंग करा दीजिए। सोने से पहले टॉयलेट ज़रूर से कराएं। छोटे बच्चे को हमें शुरू से ट्रेनिंग देनी चाहिए, ये थ्री मंथ से ही स्टार्ट कर देना चाहिए, आगे जाके हमें हेल्प होगी। फोर्थ है, रूम टेम्परेचर ज़रूर चेक करें, एकदम ठंडा नहीं होना चाहिए रूम। एसी चालू है, कूलर चालू है तो आप मौसम के अकॉर्डिंग इसे सेट करें। मच्छर है यदि तो वो आसानी से सो नहीं पाएगा, तो इसीलिए नेट का ज़रूर से यूज़ कीजिए। नेट एक ऐसी चीज़ है जो कि बच्चे को आसानी से सोने में हेल्प करेगी, उसे बिल्कुल भी डिस्टर्बेंस नहीं होगा। मच्छर है या नहीं है, छः महीने तक आप ऐसे टाइप के नेट का ज़रूर से यूज़ कीजिए, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो फ्रेश डायपर पहना है। सोने से पहले आपको बच्चे को फ्रेश डायपर पहनाना है, जिससे कि वो कंफर्टेबल भी रहेगा और बहुत अच्छे से सोएगा। डायपर का बहुत ज़्यादा आपको ध्यान रखना है, क्योंकि अगर गीले गीले डायपर में आप सुला देंगे और जब ज़्यादा गीला हो जाएगा तो बच्चा फिर से एक घंटे दो घंटे बाद उठेगा और रोने लगेगा, आपकी भी नींद ख़राब, उसकी भी नींद ख़राब। इसलिए डायपर का ज़रूर से ध्यान रखिए। आज मैं जो भी आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ ये मेरा ट्राइड एंड ट्रस्टेड है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अगर आप अपने लाइफ में पहले दिन से ही अपने बच्चे के साथ ये छोटी-छोटी चीज़ें फॉलो करती हैं तो आपको सोने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर अगर आपका बच्चा अच्छे से सोएगा तो आप भी अच्छे से सोएंगे और जल्दी से रिकवर होंगे, चिड़चिड़ आपको भी नहीं होगा, ना ही आपके बच्चों को होगा, क्योंकि नींद जो है वो बच्चे की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। एक साल तक 80% ग्रोथ हो जाता है बच्चों का, तो इसलिए नींद का ज़रूर से ध्यान रखिए। तो आज हमने जाना छः टॉपिक्स के बारे में जिसका हमें बिल्कुल भी ध्यान रखना है अगर हमें अपने बच्चों को आसानी से चैन की नींद सुलाना है। और एड ऑन करके मैंने छः चीज़ें आपको और बताई है, तो ये दोनों चीज़ों के बारे में आप ज़रूर से ध्यान रखिए। I hope you are liking the video. If you like the video, please like, comment and subscribe our channel, क्योंकि इस चैनल में मैं ऐसे ही छोटे बच्चों से रिलेटेड वीडियोस लेकर आते रहती हूँ और आपके लिए करंट टॉपिक भी लाने की पूरी कोशिश करती हूँ, ताकि आपकी पेरेंटिंग की जो जर्नी है बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छी बीते और आपको कोई प्रॉब्लम भी ना हो। तो प्लीज़ अगर आपको ज़रा से भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा और जो बेल आइकन है ना उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जो मेरे न्यू वीडियोस है उसकी नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से पहुंचे। तब तक के लिए take care, bye bye, be healthy, be happy.